बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का ज्वाइन करने के लिए। मैं Asif Rashid आपके साथ। बिलाखिर जम्मू कश्मीर के अंदर 5G services का आगाज़ हो गया है और ये 5G services दो बड़े नेटवर्क्स जिनका मुल्क के अंदर सबसे ज़्यादा कंपटीशन है, सबसे बड़ा मुकाबला है, एक रिलायंस जियो का और दूसरा भारती एयरटेल का। इन दोनों की तरफ से सर्विसेज लॉन्च की गई। 48 घंटों के अंदर दो बड़ी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स ये हुई कि जम्मू कश्मीर के अंदर भारती एयरटेल ने पहले ही सर्विसेज लॉन्च की थी चार से पाँच डिस्ट्रिक्ट्स के अलग अलग टाउन्स के अंदर, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सर्विसेज को एक्सटेंड किया गया और 5G services और 4G services जो हैं, यानी दोनों खिदमात में क्या फ़र्क होगा, रिचार्ज का थोड़ा सा फ़र्क होगा, लेकिन तकरीबन 20 से 30 परसेंट तेज़ इंटरनेट चलेगा 4G के मुकाबले 5G services की जहाँ तक बात है। साथ ही साथ अब अच्छी खबर ये कि बहुत सारे जियो यूज़र्स भी हैं, टेलीकॉम कंपनी से जुड़े हैं, सिम्स इस्तेमाल करते हैं, गेमिंग, वीडियो, चैटिंग, अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इन सिम कार्ड्स का सहारा लेते हैं। तो अब जियो ने भी बिलाखिर अपनी सर्विसेज शुरू कर दी हैं जम्मू कश्मीर के अंदर ऑफिशियली। दिसंबर 2023 तक लक्ष्य रखा गया है, टारगेट सेट है, अहदाफ रखे गए हैं कि हर जो कस्बा है, हर शहर है या हर इलाका है जम्मू कश्मीर का, वहाँ 5G services जियो दिसंबर 2023 तक पहुँचा देगा। लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने, जिन्होंने 5G services, जिनको ट्रू 5G services का नाम दिया गया है, उनकी शुरुआत कर दी है और एक बड़ा रोल सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में देखा जा रहा है यूनियन टेरिटरी के अंदर होगा। दूसरा, 440 से ज़्यादा ऑनलाइन सर्विसेज जब सरकारी दफातर में इस वक्त ऑनलाइन है, आपको दफ्तरों के चक्कर नहीं काटने हैं, एक क्लिक पर आप अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे सर्विसेज हासिल करना चाहते हैं, अपने ration card, Aadhaar card, PAN card, इसी तरीके से आपका जो हेल्थ कार्ड हैं, उन सारी चीज़ों का कोई अपडेट लेना है, कोई जानकारी लेनी है, तो आप पहले के मुकाबले ज़्यादा इंटरनेट तेज़ इस्तेमाल कर पाएंगे। उस इंटरनेट के सहारे, तेज़ इंटरनेट सर्विसेज के सहारे आप घर बैठे अपनी खिदमात हासिल कर सकेंगे। जो लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से तकरीबन ऐसे 29 प्रोजेक्ट्स हैं जम्मू कश्मीर के अंदर जो एपेक्स कमेटी की जानिब से सिफारिशात की गई थी और जम्मू कश्मीर के अंदर एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर से जुड़े हुए ये सारे प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन अब जाकर क्या हुआ है कि रिलायंस ने इन प्रोजेक्ट्स के साथ भी अपना काम तेज़ी के साथ करने के लिए जम्मू कश्मीर में अपनी सर्विसेज शुरू की हैं। सीईओ नॉर्थ हैं कपिल आहूजा, उनने कहा कि दिसंबर 2023 तक जियो ट्रू 5G services हमारा मकसद है कि हर शहर तक, हर गांव तक जम्मू कश्मीर के अंदर पहुंचे और यूनियन टेरिटरी के अंदर जियो की तरफ से कुल जो इस वक्त है वो जम्मू कश्मीर के अंदर सरमायाकारी की गई है 6,529 करोड़ रुपए की और इससे क्या होगा कि डिजिटल J&K बनाने का एक सपना साकार हो जाएगा और 36,000 डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट्स मिलेंगी, यानी रोज़गार 36,000 लोगों को बिल वास्ता और बिल बराह रास्त जो है इससे मिलेगा। 1230 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट जो है वो दिसंबर 2023 तक कंप्लीट कर ली जाएगी। ब्लॉक और हर तहसील तक जियो 4G services के बाद 5G services शुरू करने जा रहा है और बाकायदा ग्लास डेमोन्स्ट्रेशन के ज़रिए ये सर्विसेज शुरू कर दी गई हैं। पहला फ़ायदा ये है जो शुरू कर दिया है इंतज़ामिया ने।
एक बड़ी कामयाबी के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन एयरटेल यूज़र्स के लिए भी बिल्कुल अच्छी खबर है, वो बिल्कुल ना घबराएं। अगर आप एयरटेल की सिम इस्तेमाल करते हैं तो एयरटेल ने पहले ही 5G सर्विसेज शुरू कर दी हैं, लेकिन एक्सटेंड मज़ीद कर दी हैं और वो एक्सटेंशन का जो भरपूर फ़ायदा है जियो ने अब उठाया है। नॉर्दर्न इंडिया के अंदर, शुमाली भारत के अंदर, जिसमें जम्मू कश्मीर भी हैं, तो 5G सर्विसेज शुरू हो गई हैं। मगर साथ साथ भारती एयरटेल भी है। इससे पहले सांबा से शुरुआत हुई थी, लेकिन अब जाकर पहले जहां पर एयरटेल ने अपनी 5G सर्विसेज शुरू की थी, जम्मू, श्रीनगर, सांबा, कठुआ, उधमपुर, अखनूर, कुपवाड़ा, लखनपुर और खूड़ थे। अब तेरह मजीद इलाकों के अंदर तेरह और नए इलाके हैं जहां पर जियो के बाद एयरटेल ने भी अपनी सर्विसेज और तेज़ी के साथ बढ़ाते हुए शुरू कर दी हैं। और आदर्श वर्मा सीओओ हैं जम्मू कश्मीर के, लद्दाख के अंदर भी भारती एयरटेल के, उनकी तरफ से ये तफसीलात शेयर कर दी गई और उन्होंने कहा कि पहले ही जम्मू, श्रीनगर, सांबा, कठुआ, उधमपुर, अखनूर, कुपवाड़ा, लखनपुर और खूड़ के अंदर जम्मू सूबे के अंदर और कश्मीर वादी के अंदर 5G सर्विसेज शुरू कर दी गई थी। लेकिन अब मज़ीद जिन इलाकों के अंदर ये 5G सर्विसेज चलेंगी उनमें कटरा, अनंतनाग, बारामूला, राजौरी, ये तेरह ऐसे इलाके इन चार अजला के जहां पर 4G सर्विसेज के बाद 5G सर्विसेज शुरू हो गई हैं। तो जियो ने भी अपनी 5G सर्विसेज शुरू कर दी हैं, एयरटेल ने पहले ही शुरू कर दी थी, उसने तेरह और नए इलाकों के अंदर इन सर्विसेज का आगाज़ कर दिया है। इन सारी खिदमात का आप सहारा लीजिएगा। तीस से चालीस परसेंट, माफ़ कीजिएगा, बीस से तीस परसेंट तक इंटरनेट सर्विसेज जो है पहले से तेज़ चलेंगी। वीडियो गेम और आसानी से आप खेलेंगे, डाउनलोड डाउनलोड्स में आसान होगा, मोबाइल एप्लीकेशंस आसानी से ओपन होंगी, डेटा कम इस्तेमाल होगा, लेकिन रिचार्ज का जो है पंद्रह बीस तीस रुपये का फ़र्क महसूस किया जाएगा। यानी चार सौ रुपये आप थ्री नाइन्टी नाइन का जो रिचार्ज करवाते थे वो लगभग चार सौ पच्चीस तीस के आसपास पड़ेगा, मगर उस पर डेटा और प्लान भी पहले के मुकाबले ज़्यादा होगा। अट्ठाईस के बजाय आपको तैंतीस दिन मिलेंगे। और जीबी की जहाँ तक बात है, यानी जो आपको एमबी मिलती है, जो आपको डेटा मोबाइल नेट यूज़ करने के लिए मिलता है, वो भी बढ़ाया जाएगा। तो ये सारी सर्विसेज जम्मू कश्मीर के अंदर बिलाखिर यानी 5G शुरू हो गया है। शुरुआत हैदराबाद से हुई थी, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी के वज़ीर की तरफ से आज से पाँच महीने पहले सितंबर 2022 में ऑलरेडी शुरू कर दी गई थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जम्मू कश्मीर भी डिजिटलाइजेशन के प्रोसेस की तरफ चल रहा है। हर एक शहरी शायद ये पूछे कि 5G सर्विस शुरू कर दी गई, 4G सर्विसेज भी तो अच्छी चलती हैं, फ़ायदा क्या है? तो आसान सी बात है, एक कॉमन मैन के लिए, एक आम शहरी के लिए, आप एक आम नागरिक हैं तो कहीं पर भी आप ऑनलाइन सर्विसेज आपको सरकारी दफ्तरों में मिलेंगी, ऑफलाइन सर्विसेज कम हो रही हैं। वो फाइलों वाइला, वो जो फाइलें धूल चाटती थी सरकारी दफ्तरों में, वो सिलसिला कम हो गया है। तो फाइलें ऑनलाइन चल रही हैं, इसलिए घर बैठे आप एक क्लिक पर ऑनलाइन सर्विसेज हासिल कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया इस पर फोकस कर रही है। ज़मीन का रिकॉर्ड है, बाकी चीज़ें देखनी है, जैसे मैंने शुरुआत में कहा आधार, पैन, राशन कार्ड वगैरह, हेल्थ कार्ड वगैरह, वो सारी चीज़ें ऑनलाइन आप स्टेटस जान सकते हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाना है, वहाँ पर आप इंटरनेट अगर पहले स्लो चलता था, अब तेज़ चलेगा, तो उसका भरपूर फ़ायदा उठाइएगा। आपने किसी चीज़ के लिए अप्लाई किया है, फिर से पता करना है, क्लिक कीजिएगा, वेबसाइट आपके सामने सारी चीज़ें, यानी इंटरनेट और आपके कागजात, आपके डॉक्यूमेंट्स, आपके लवाजमात का लेना देना अब डायरेक्टली है। तो ये सारी चीज़ें बहुत फ़ायदेमंद साबित होने वाली हैं। ध्यान से सोच समझ कर फ्रॉड से बचिए, गैर ज़रूरी जो मैसेज आएंगे उनको रिप्लाई ना करें, लेकिन 5G services का सही तरीके से इस्तेमाल करते हुए अपनी ज़िंदगी को और बेहतर बना सकते हैं डिजिटलाइजेशन के प्रोसेस के। मगर इन सब के बीच में इस चीज़ से भी बचना है कि कहीं आपके बैंक खातों से आपकी बैंक डिटेल्स, आपके कार्ड्स की डिटेल्स ना ली जाएं, कहीं फ्रॉडस्टर्स आपको गलत लिंक भेजकर आपको क्लिक करने के लिए कहें, जिस पर आप क्लिक करके अपना नुकसान भी उठा सकते हैं। तो ऐसी चीज़ों से बचते हुए 5G services Jammu Kashmir के अंदर तेज़ तर्रार इंटरनेट अब जम्मू कश्मीर के अंदर चलेगा, वो शुरू हो गई, जिसे हाई स्पीड इंटरनेट अंग्रेज़ी ज़ुबान में कहा जाता है। और आसान लफ्ज़ों में कि 20 से 30% पहले से ज़्यादा इंटरनेट तेज़ चलेगा। भरपूर फ़ायदा उठाइए, लेकिन फ्रॉडस्टर और जो ऑनलाइन स्कैम्स होते हैं उनसे भी बचने की कोशिश करें।